चैसरी राम दोस्तो रादे रादे मेरा सबी को साधर प्रडाम मैं कमल ब्लोगर और आपको अयुद्ध्या नगरी के बारे में थोड़ी इसको बाते बता रहा हूं और मैं अपने वीडियो में आपको ये सारी चीज़ों के मंदरों के दर्शन कराऊंगा जिसे देखकर आपक तो ऐसा लगेगा कई घर बैटे हमने पुरी अयुद्ध्या नगरी के दर्शन कर लिए अभी प्रिजेंट टाइम में जहां मैं खड़ा हूं यह आप देख रहे हो जो नदी है इसे सरीव नदी बोला जाता है तो यहां से ही मैंने अपने ब्लोग को स्टार्ट किया स्री र से उतरे तो हमने देखा कि यहां पर तो इस्टेशन नया बन रहा है अभी इस इस्टेशन का नाम है अयोत्य धाम आप आगरा से आएंगे या कहीं से भी आएंगे मैं आगरा से हूं तो आगरा बता रहा हूं यहां पर इस्टेशन पर उत्रा इस्टेशन से चैसे ही पहान तो हमने देखा कि यहां पर तो कोई भी ओटो भी नहीं है, कोई साधन भी नहीं है, तो हम थोड़ी दिरवाद वहां पहुंच गए, यहां पर हमने देखा कि घंड बहुत तीज है, लोग आग से ताप रहे हैं, फिर हम अंदर की तरफ थोड़ा सा आगि बढ़े और अंदर गई इसमें अंदर विस्राम ग्रह में यहां पर गटिया वगएरा की विवस्ता नहीं थी थोड़ा आगे चले तो दूसरे वाले विस्राब ग्रह में हमें चार पाई दिखाई दी हमने देखा के चार पाई बहुत सौरी खाली हैं, हमने सोचा के हम भी चलते हैं इसके अंदर, तो हम जैसे ही थोड़ा सा अंदर की तरफ बड़े, हमने देखा कि यहां पर तो चार पाई पर बैठने और सोने की विवस्ता है, लेकिन रजाई गद्दे नहीं है, हम लोगों के पास भी रजाई गद्दे नहीं थे, थोड़ा हम यहां पर घूमें, फिरें, और हमने यहां पर घूमने फिरने के बाद देखा, कि यहां हमारी विवस्ता नहीं बनेगी, फिर हम लोगों ने विचार धारा की आपस में बात परात किया, और हमने सोचा कि चलो यहां से हम निकल चलते हैं, हम फिर सीधा चलते हैं राम मंदर की योड तो हम राम मंदर की योड चले तो हमने पता किया किस साइड है राम मंदर राम मंदर तो इस्टेशन के जश्ट सामने ही था जहां से हम निकले थे वहां उसी के सामने ही रास्ता था तो दोस्तों वहां से आपको सीधा इस्टेशन से जैसे ही आप निकलोग मैं श्यामबावू विजय सिंग और मेरे साथ एक फ्रोजावाद के मित्र सुभाज बर्माजी हम लोग आगे चलते हैं धीरे धीरे आगे जाके हम देखते हैं यहाँ पर तो एक धर्मसाला है जिसका नाम है गच राती धर्मसाला यहाँ पर मित्रो आप अंदर जाओगे तो लिखा होगा कि फिरी रूम और खाना भी फिरी है लेकिन इसे पढ़ने के बाद में आप खुस मतोना इसमें कुछ भी फिरी नहीं है यहाँ पर हर चीज का चार्ज लगता है रूम का भी चार्ज है और खाने का भी चार्ज है सिर्फ फ्री है तो नहाना और धोना यहाँ पर आप नहा सकते हो मुदल सकते हो बाकी का खुचवी फ्री नहीं है दोस्तो हमने यहाँ पर घूमा और देखा यहाँ पर बहुती अच्छे से भजन किर्टन बो रहाता बगवान की साथ्णा में आप देख रहे हैं अब सुचा के बहार निकला जाए बहार निकल कर थोड़ा आगे चले तो यहाँ पर एक अच्छी सी बिल्डिंग बनी थी यहाँ पर शिव शंकर हनुमान जी की मूर्तिया थी लेकिन हम ने यहाँ पर ज्यादा फोकस नहीं किया और आगे की तरह बढ़ते गए हम इस्टेशन से लगवग 500 मीटर की दूरी पर आ ही गए थे तो मार्केट खतम होने वाला था यहाँ पर मार्केट खतम होने के बाद में हमने साइड में सामने जश्ट सामने देखा कि यहाँ पर रोड है राइट के लिए रस्ता क्या है और लेफ्ट के लिए सीधा हाथ और देरा हाथ तो हम जैसे ही आए तो आपको जो मैं दिख रहाँ सामने उगली कर रहाँ सामने स्वास्त केंदर है इस तरफ राम मंदर है और इस तरफ तो सीधा रास्ता चला जाता है मुझे नहीं पता कहां के लिए हम सीधा राम मंदर की ओर बड़े यहाँ पर पुलिस वाले बहुत खड़े हुए थे बैरियल लगे हुए थे इनको हमने क्रॉस किया और सीधा आगे की तरफ चल दिये यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ पर तो बहुत सारी भीड है और यहाँ पर भीड भंडारे की थी हमने सोचा के राम मंदर है नहीं लेकिन यहाँ पर भंडारा लगा हुआ था दोस्तो तो हमने सोचा चलो यहाँ पर गर्मा गर्म चाय पी ली जाए तो हम सभी दोस्तों ने मिलकर यहाँ पर पहले तो चाय पी क्योंकि सुबह का टाइम था ठंड बहुत देज दी जैसे ही चाय पीने के बाद यहाँ से हम थोड़ा सा आगे बड़े तो चाय पीने के बाद आगे बड़े तो यहाँ पर राम मंदिर का द्वार दिखाई दिया लेकिन हमने सोचा कि केमरी को थोड़ा आगे बढ़ाया जाए इस तरफ देखा तो लाडली मंदर है राम मंदर की गेट के सामने और जश्ट सामने ही राम मंदर द्वार बना हुआ है ये देखे कितना सुंदर द्वार बना हुआ है दोस्तो हमने सोचा के नहीं पहले इस्नान करने चलते हैं सर्यू नदी पर वहां से इस्नान करने के बाद में आएंगे राम मंदिर पर राम लला के दर्शन करने के लिए हमने थोड़ा यहां की भीड का थोड़ा वीडियो बनाया जाए किस तरीके से थोड़ा अंदर की तरफ चले हमने अंदर जाकर देखा बहुती अच्छा लेकिन यहां पर अभी कारेच चल रहा है दोस्तो जब मैं गया था तो अभी पूर तरीके से बनके तयार नहीं हुआ है यहां की विवस्ता है अभी सारी विवस्ता इसी तरीके से चल रही है टेंपर साथे में हमको एक जो साइकल से यात्रा करते हुए हमारे एक राम भक्त आये हुए थे तो उनसे थोड़ा हमने वार्तलाब किया और हम थोड़ा आगे की तरफ फिर निकल चले तो यहां पर हमने देखा साम होने वाली थी लेकिन यहां पर लाइट बहुत ही अच्छी लग नहीं थी यह देखिए सामने यहां पर धनुस के तरीकी की लाइटे लगी हुई है यहां पर हम पहुंच गए हैं लता मंगेश्वर चौकपर लता मंगेश्वर चौकपर आप पहुंचोगे जस्ट उसी तिराहे यह चौराहा जो भी है वहां पर आपको शरीव नदी है शर के एक चक्र है वो काफी सुन्दर दिखने में हैं यहां पर भी हम थोड़ा बहुत घूमें और उसके बाद हमने यहां पर घूमने के बाद में फिर हमने सोचा कि अब काफी समय हो रहा है नहां लेना चाहिए हम सरीव नदी की तरब बढ़ने के लिए चले यहां पर हमने थ सरीवनदी दोस्तो neighborhood दिख रहा होगा चित्र में वीडियो में आपको सरीवनदी दिख रही होगी यहाँ पर हम थोड़ा हमने सोच यहाँ घूम लिया जाए उसके वाद सरीवनदी में चलती हैं यहाँ ये लोग कुछ गा रहे थे, सुनते हैं, ये क्या गा रहे हैं लोग, ये तो हमने जब सुना तो हमें पता चला, ये तो कृष्ण भगते हैं, और यहां पर राम नगरी में आई हुए हैं, अयोध्या में, फिर यहां पर हमने चारोतरब घूमा, और फिर हमने, मैंने अपने द नहां लिया जाए शरीव नदी के आपको दर्सन कराने के लिए चलती हैं दोस्तों जल्दी जल्दी जब तक एक और किलिपिन के भजन की सुना देता हूं मैं आपको अधिके बारे में तिस्वर्णा है यहां पर लोगी तो आदे चलके हमने देखा कि हमें तो हनुमान जी के साक्षा दर्सन हो गई हैं दोस्तों आप देखिए सामने ये लोग बानर जी बानर हनुमान जी के मोटी ही सिर्फ रूप है उनका लंगूर्ज से बोलते हैं मैंने पूछा इस वच्चे से के ये काट तो नहीं लेगा इसने का नहीं काटेगा नहीं गया है क्यों मैंने का कि यहां पर यह बोला कि यहां पर प्रोग्राम सोते हैं तो इसलिए मैंने का अच्छा फिर हम आ गए शरीव नदी के घाट पर यहां पर देखी काफी अच्छे तरीके से घाट बना हुआ है लोग इसनान कर रहे हैं भीड काफी कम हैं तो कोई नहीं ह भक्त हनुमान के यहाँ पर भगवान की आराधना कर रहे थे जो आपको मैं दिखा रहा हूँ यह देखिए भगवान की आराधना में कितने लीन हैं ये लोग अब हमने सोचा यहाँ से चल दिया जाए तो हम आगी की तरफ में बढ़ा ओ भाई बेराज के पानी निकल रहा था काफी तेज पानी निकल रहा था मैंने हलका सा हात अंदर डाला पानीमे ओ बाई बाई इतना ठंडा पानी काफी टेज ठंडा पानी था जैसे कि आप कभी हरिद्वार गए हो तो गंगा जी का पानी होता है सेम वही गंगा जी का पानी था देखी लोग नहा रहे हैं और मैंने भी अपने कपड़े उतारे और जल्दी जल्दी मैं भी नाने के लिए कंगा जी के पानी में कूद गया। और नाने के बाद सभी लोग हम फिरी हुए और फिर आन से चल दिये। जैसे चले तो दीवाल पे यहां पर पूरी रामाएंड थी। यहां पर एक दिवाल पर रामायड के काफी चित्र थे यह देखिए आगे की तरफ बढ़ते गए और आपको अभी हम सीधे चलते हैं हनुमान गड़ी जहां पर दर्शन करने पर बताया जाता है कि हनुमान जी के दर्शन करना कुछ जरूरी है आप राम लला के दर्शन करें तो सबसे पहले आप हनुमान जी के दर्शन करें उसके बाद में राम लला के दर्शन करें तो आगे की तरफ हम बढ़ते हुए चले गए यहाँ पर कुछ फोटो ओटो भी लिए यहाँ पर एक साइकल वाले भहिया और मिल गए जो राम भक्त हैं तो थोड़ावा तो इनसे भी हमने बार तराप किया यह काफी दूर से चल के आये थे हजार किलोमीटर से तो इनसे मिलने के बाद फिर हम आगे चले हनुमान जी के दर्सन करने के लिए यहाँ पर तो देखा के काफी लंबी लाइन लगी हुई है भाई करीब करीब आदा किलोमीटर दूर पांसो मीटर लंबी लाइन है और साइद जादा ही लंबी होगी हमने तो सोचा हमारे तो आगया नंबर भाई निकल लो यहाँ से अभी तो फिर हम लोगों ने भीड़ और वहाँ से निकलने के बाद हम लोगों ने कहा के चलो राम जी के ही दर्सन करते हैं तो हम सभी लोग राम जी के दर्सन करने के लिए निकल पड़े और राम जी के दर्सन हमें साम को हुए थे तो यहाँ पर आप जो जो रास्टा देख रहे हो न ये अंदर जाने का रास्ता है जैसे जैसे बढ़ते गई ये साइद B.I.P. लोगों के लिए जाने का रास्ता था ऐसे ही आगे बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए और आगे चल कर जो नजारा मैंने देखा न भाई मजा आ गया वहाँ पर तो मिलकर चलिए चलते हैं जल्दी यल्दी चलता हूं मैं झाल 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 झा कि यहां पर आगे आए तो हमने देखा यहां पर चेकिंग हो रही थी यहां पर आप सामने जो क्रेन देख रहो ना उधर है राम मंदिर यहां पर चेकिंग हो रही थी यहां पर बैग बैग और कोई कुछ गलत तरीके से ना अंदर चला जाए मंदिर में इसलिए यहां चेकिं राम मंदिर है क्या लेकिन नहीं यहां पर अंदर जाकर हमने देखा न तो यहां पर तो मोबाइल पर्स है मोबाइल है इलेक्ट्रोनिक सामान है बैग है यह सारी चीज़ें जमा हो रही थी लेकिन भाई बात की जाए न एकदम बहुती मस्त तरीके से यहां पर सुभिधा है यहां पर देखे तीर थार्तियों के लिए सामान बैग बगेरा जमा करने का यह बिल्डिंग बनी हुई है यहां पर अपना बैग मोबाइल पर्स गड़ी जो भी इलेक्ट्रोनिक्स चीज़ है वो सारी चीज़ों को जमा कर देते तो फिर हमने भी देरी ना कि हम भी लाइन आता राम मंदर पर मोबाइल नहीं जा सकता है तो मैं अपने ब्लॉग को यहीं समप्त करता हूं एक वार आप अयोध्या चरूर आएगा दोथो जैसरी राम